हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel anoop study में। आज हम लोग शुरू करेंगे जो है प्रश्न नंबर 11 से, और इसके जो है पिछले वाले वीडियो को आप नहीं देख पाए हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, जाकर आप वहां से भी देख सकते हैं, या हमारे प्लेलिस्ट में जाइएगा, प्लेलिस्ट में जो है प्रत्येक दिन का वीडियो वहां पे सेव किया गया है, वहां पर जो है प्रत्येक दिन का वीडियो आपको मिलता रहेगा। यहाँ पर हम लोग शुरू करेंगे प्रश्न नंबर 11 से, हम लोग शुरू करेंगे जो है कि 20 तक के प्रश्नों का सोल्यूशन इस वीडियो में कराया जाएगा, और शेष प्रश्नों का जो सोल्यूशन है जो है कि आपको अगले वीडियो में पूरा जो है कि सोल्यूशन करा दिया जाएगा। तो फ्रेंड्स ये आपका क्वेश्चन नंबर 11 का हम लोग सोल्यूशन देखेंगे। करेंगे एक समचतुर्भुज, समचतुर्भुज का एक विकर्ण 80 सेंटीमीटर है तथा इसके दो बाहरी शीर्षों में से किसी भी शीर्ष से एक विकर्ण की लंबवत दूरी जो है कि आपकी 32 सेंटीमीटर है, तो समचतुर्भुज का क्षेत्रफल आपका कितना होगा। ठीक है, करें कि समचतुर्भुज का जो क्षेत्रफल है आपका कितना होगा, आपको फाइंड करना है कि समचतुर्भुज का क्षेत्रफल जो है कितना होगा। ठीक है, यहाँ पर देखिए ये जो है कि हम कोई एक समचतुर्भुज बना ले रहे हैं, ठीक है, सपोज that मानिएगा, ठीक है, ये आपका ए हो गया, बी हो गया, सी हो गया और क्या डी। इसमें से कह रहे हैं कि एक जो विकर्ण है आपका कितने का है, 80 सेंटीमीटर का है, और ये भी आपसे बात कर रहा है कि आ, इस विकर्ण की लंबवत दूरी जो है, यानी किसी भी शीर्ष जो है कि इस विकर्ण पे एक लंब डालेंगे, जो आपकी यह लंबवत दूरी है जो है कि आपकी कितनी होगी, 32 सेंटीमीटर की होगी। ठीक है, 32 सेंटीमीटर का, तो ये भी जब 32 सेंटीमीटर का है तो यहाँ से भी ये दूरी आपकी कितनी होगी, 32 सेंटीमीटर की होगी कि नहीं होगी। और टोटल आपकी लंबाई की बात करें मेरे प्यारे दोस्तों तो आपको हो जाए कितना, 64 होगा कि नहीं होगा। ठीक है, तो हम लोग जानते हैं कि समचतुर्भुज यानी समचतुर्भुज का आपका क्षेत्रफल पूछा है, तो यहाँ पर हम लोग फार्मूला लिखेंगे कि सम समचतुर्भुज का क्षेत्रफल बराबर होता है एक बटा में दो गुणे दोनों विकर्णों का गुणनफल। ठीक है, दोनों विकर्णों का क्या करेंगे हम लोग, गुणनफल करेंगे तो कितना मिलेगा देखिएगा, यहाँ पर एक बटा में कितना हो जाएगा, दो गुणे दोनों विकर्णों का गुणनफल। ये आपका एक विकर्ण आपका 80 है गुणे दूसरा विकर्ण कितना है, चौसठ है, और यहाँ से दो से कटा देंगे तो चौसठ को तो आपका कितना हो जाएगा फ्रेंड्स, आपका 32 होगा कि नहीं होगा, और यहाँ से हो जाएगा आपका 80 गुणे क्या, 32। ठीक है, और 80 जो है कि बत्तीस अस्सी से जो है कि बत्तीस में हम मल्टीप्लाई करा देंगे तो आपका हो जाएगा 50 और कितना 60, यानी कि सॉरी 25 और कितना 60, यानी कि 2500 आपका 60 होगा, जो कि ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट है, सेंटीमीटर स्क्वायर। सेंटीमीटर स्क्वायर कैसे हो गया, सीएम से सीएम में गुणा कर सेंटीमीटर स्क्वायर होगा, यानी कि आपका होगा 2560 सेंटीमीटर स्क्वायर आपका होगा, जो कि आपका ये क्या है, क्षेत्रफल है। और हम जानते हैं क्षेत्रफल का मात्रा सेंटीमीटर स्क्वायर होता है, सेंटीमीटर में रहेगा, मीटर में रहेगा तो मीटर स्क्वायर होगा, किलोमीटर में रहेगा तो क्या किलोमीटर स्क्वायर होगा। तो ये आपका हुआ समचतुर्भुज। आपसे पूछ रहा था कि समचतुर्भुज, ठीक है, सम चतुर्भुज का क्षेत्रफल आपका हो गया जो है कि 25 कितना 60, यानी 25 तो जो है कि आपका 60 हो गया सेंटीमीटर स्क्वायर। और ऑप्शन की बात कर लें हम लोग तो ऑप्शन नंबर जो है आपका सी इसमें से करेक्ट है, आपका हो गया 2560 सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है फ्रेंड्स, तो आगे बढ़ते हैं। इसमें हम लोग अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर 12 का सॉल्यूशन। क्वेश्चन नंबर 12 का जो है कि आपको सिर्फ जो है कि ऑप्शन याद रखना है कि इस समय जो है कि जो पूछ रहा है उस टाइप का यदि पूछता है तो आपका ऑप्शन कौन सा करेक्ट होगा। ठीक है, यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर 12 का सॉल्यूशन देख लेते हैं। तो देखिएगा क्वेश्चन नंबर 12 है कि एक वर्ग एक आयत तथा एक, यानी कि एक वर्ग और एक आयत है तथा एक समकोणी जो है समद्विबाहु त्रिभुज का परिमाप समान है। देखिए तीनों का जो परिमाप है आपका समान है। तो कह रहे हैं कि अधिकतम क्षेत्रफल वाली आकृति क्या होगी। तो फ्रेंड्स अधिकतम क्षेत्रफल वाली जो आकृति होगी आपकी क्या होगी, वर्ग होगी। आप लोग ऑप्शन नंबर जो है आपका बी करेक्ट होगा, यानी कि अधिकतम क्षेत्रफल जो आपका जो भी फाइंड होगा वह किसका होगा, वर्ग का जो है कि अधिकतम क्षेत्रफल आपका होगा। आंसर जो है आपका बी करेक्ट होगा, यानी कि वर्ग ऐसा उन तीनों में से है जिसका क्षेत्रफल जो है कि सबसे ज्यादा होगा। ठीक है, उम्मीद होगी कि बिल्कुल आपको समझ में आएगा। ऑप्शन याद रखेंगे कि जब परिमाप बराबर दे रहा है, ये भी दे रहा है आपका कि वर्ग और आयत तथा समकोणी समद्विबाहु त्रिभुज का परिमाप समान है, तो अधिक क्षेत्रफल जो होगा आपका किसका होगा, वर्ग का होगा। ठीक है, ये ऑप्शन नंबर आपका बी करेक्ट होगा, जो कि आपके चार ऑप्शन दिए गए थे। तो चलिए उम्मीद होगी कि बिल्कुल समझ में आ गया है। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर तेरह की बात कर लें तो कह रहे हैं कि 20 सेंटीमीटर के एक वृत्त, 20 सेंटीमीटर के एक वृत्त ए के अंदर दो संकेंद्रीय वृत्त बी तथा सी इस प्रकार बनाए गए हैं कि वृत्त ए तीन बराबर क्षेत्रफल के स्थानों में विभक्त है, हो जाता है, तो ए संबंध बी संबंध सी के जो है कि अर्धव्यासों का अनुपात कितना होगा। ठीक है, तो चलिए हम जो है कि व्यास जो है कि यहाँ पर ग्राफ बनाकर जो है कि देख लेते हैं किस तरह सोल्यूशन हम लोग करेंगे। तो देखिएगा यहाँ फ्रेंड्स हम लोग जो है कि ग्राफ यहाँ पर बना लिए हैं और देखिए ये कह रहे हैं कि बड़ा वाला जो ए है इसमें तीन आपके जो है कि वृत्त बनाए गए हैं जो आपके संकेंद्रीय है। ठीक है, यानी कि आपके तीन बराबर क्षेत्रफलों के स्थान पर विभक्त करता है और संकेंद्रीय वृत्त है जिसका केंद्र एक ही हो। देखिए सी वाला भी, सी वाले का भी यही केंद्र है, बी वाले का भी यही केंद्र है, ए वाले का यही, ये आपका है होता है क्या, संकेंद्रीय। ठीक है, अब ये कह रहे जो भी आपका क्षेत्रफल फाइंड होगा इस बड़े वाले का, इनको तीन बराबर भागों में विभक्त करना है। तो पहले हम लोग बड़े वाले का क्षेत्रफल निकालेंगे कितना आ रहा है, उसके बाद तीन बराबर भागों में हम लोग क्या करेंगे, विभक्त करेंगे और उसके बाद त्रिज्या हम लोग फाइंड करेंगे। तो पहले इस बड़े वाले की त्रिज्या निकाल लें, तो यहाँ पर लिखेंगे आ, बड़े वृत्त का क्षेत्रफल निकालेंगे, त्रिज्या नहीं, त्रिज्या आर थ्री है ना। अब इसमें देखिए बड़े वाले वृत्त का जो पूरा क्षेत्रफल जो आपकी त्रिज्या दी गई है 20 सेंटीमीटर का दिया गया है, कितना है 20 सेंटीमीटर बड़े वाले का, तो पूरा बड़े वाले का क्षेत्रफल हम निकालेंगे तो बड़े वृत्त का क्षेत्रफल आपका हो जाएगा बराबर, यहाँ से ले लीजिए, बराबर आपका हो जाएगा पाई आर क्यू यानी कि आर थ्री है स्क्वायर, पाई आर स्क्वायर होता है ना, और यहाँ से हो जाएगा पाई गुणे आर थ्री का मान कितना है 20 का घात दो हो जाएगा, यहाँ से हो जाएगा पाई गुणे 20 का स्क्वायर करेंगे कितना हो जाएगा 400, यानी कि आपका हो जाएगा 400 पाई। तो देखिए पूरा बड़े वाले का जो, जो क्षेत्रफल है आपको जो है कि 400 पाई आया है, आपका बड़े वाले का क्षेत्रफल 400 पाई आया है, लेकिन 400 पाई जो आया है ठीक है, लेकिन इसमें कितने वृत्त बने हुए हैं तीन ना, तो इनको तीन बराबर भागों में बांटना है ना, तो तीन बराबर भागों में बांटेंगे जब तो आपका 400 पाई बटा में कितना थ्री होगा कि नहीं होगा, 400 पाई बटा में थ्री। यानी जैसे मान लीजिए आपका जो है कि यदि हम लोग का डेढ़ सौ रुपया हो हमारे हम लोग के पास और तीन बराबर भागों में बांटना है ना, डेढ़ सौ बाई डेढ़ सौ बटा में तीन करेंगे कि नहीं करेंगे, तभी तो डिवाइड करेंगे तो पता चलेगा कितना कितना आएगा भाग, ठीक है। वही प्रोसेस यहाँ पर हम लोग लेकर चलेंगे। तो अब देखिए ये आपका कितना किसका है, हम लोग का पूरा बड़े वाले का निकल गया, यानी कि पूरा ये जो है कि आर थ्री का है, किसका है आर थ्री का टोटल आपका मान ये आया, यानी कि बड़े वाले का पूरा जो ये आर थ्री जो है त्रिज्या, बड़े वाली त्रिज्या थी, इस पूरे बड़े वाले वृत्त का, यानी कि ए का समझ सकते हैं कि क्षेत्रफल फाइंड हुआ है, बड़े वाले वृत्त का यानी कि ए का क्षेत्रफल फाइंड हुआ है पाई, यानी कि 400 पाई सेंटीमीटर क्या स्क्वायर, ठीक है ना। अब हम लोग देखें प्रत्येक खंड का क्षेत्रफल कितना कितना होगा, तो प्रत्येक खंड का निकालेंगे तो 400 बटा में क्या, यानी कि यहाँ पर लिखेंगे प्रत्येक भाग कर लीजिए, प्रत्येक खंड कर लीजिए, ऐसा अच्छा रहेगा, प्रत्येक खंड का क्षेत्रफल तो आपका होगा प्रत्येक खंड का क्षेत्रफल हिस्सा कितना कितना आएगा, पूरा हिस्सा कितना है 400 पाई है, और कितने वृत्त हैं तीन, तो तीन तीन से डिवाइड करेंगे तो पता चलेगा प्रत्येक का कितना कितना है, ठीक है ना। लेकिन यहाँ पर देखिए प्रत्येक का तो निकल गया, तो पहले हम लोग आर वन का क्षेत्रफल निकाल लें, इसका आर वन का जो है यानी कि आर वन त्रिज्या कितने की है, आपसे त्रिज्या का अनुपात पूछा है, किसका पूछा है त्रिज्या की, यानी कि आर वन संबंध है, are to संबंध है, क्या आर थ्री जो है कि आपका कितना होगा, आपको वही फाइंड करके बताना है, ठीक है फ्रेंड्स, उम्मीद है समझ में आ रहा है। तो अब देखिए ये आर वन का आपका इतना मान आया कि नहीं आया, पूरा क्षेत्रफल जो इतना हुआ है ना, ठीक है, पूरा क्षेत्रफल इतना हुआ, लेकिन यहाँ पर आर थ्री हम लोग कितना था, त्रिज्या कितनी थी बीस की थी ना, लेकिन क्षेत्रफल पूरा इतना आ गया। तो अब देखिए इस क्षेत्रफल से हम लोग फाइंड करेंगे, लेकिन आर थ्री इनका अनुपात पूछ रहा है तो आर थ्री का मान पता हो गया, लेकिन आर वन और are to का मान अभी फाइंड करना है हम लोग को, ठीक है। तो क्षेत्रफल इससे निकालना है तो क्षेत्रफल से हम लोग निकलेगा, तो प्रत्येक खंड हम लोग का होगा चार सौ पाई बटा में कितना तीन। तो अब हम लोग निकालेंगे क्या, आर वन का जो क्षेत्रफल होगा ये कितना होगा, ठीक है, क्या आर वन का क्षेत्रफल, तो यहाँ पर लिखेंगे हम लोग, इसलिए यहाँ पर पाई आर वन स्क्वायर, क्या समझ लें आप, आर वन का क्षेत्रफल यानी कि इस सी वाले का क्षेत्रफल निकलना है ना, तो आपका इसके लिए हो जाएगा स्क्वायर बराबर आपका होगा चार सौ पाई बटा में कितना, तीन। ठीक है, क्षेत्रफल इतने के बराबर होगा कि नहीं, तीन भागों में, यानी कि इसका ये भाग है, आर वन का भी है, तो यहाँ से पाई से पाई क्या हुआ, कट गया, तो यहाँ पर हो जाएगा आर वन स्क्वायर बराबर हो जाएगा चार सौ बटा में क्या, तीन। तो यहाँ पर आर वन बराबर हो जाएगा, इसका वर्गमूल लेंगे तो हम लोग का हो जाएगा बीस बटा करने में कितना हुआ, यानी कि जो आर वन है इसका टोटल आपका जो है कि आपकी आर वन त्रिज्या जो है आपकी बीस बटा में कितना आ गई, करने में कितना, तीन हुआ कि नहीं हुआ। अब ये देखिएगा आर वन पता हो गया, अब हम देखते हैं are to के लिए, किसके लिए, are to के लिए। तो यहाँ पर हम लोग का हो जाएगा पुनः जब हम लोग are to का निकालेंगे तो are to का निकालेंगे तो देखिए कैसे निकलेगा, पूरा are to में से आर वन वाले को देखिए ये त्रिज्या आर वन की इसमें भी मौजूद है, तो आर वन में से यानी पूरा are to में से यदि आर वन त्रिज्या को घटा दे, are to त्रिज्या में से आर वन त्रिज्या को घटा दे, पता चलेगा कि are to वाला शेष भाग कितना है। ठीक है, यहाँ पर हो जाएगा पाई, क्षेत्रफल निकाल फार्मूला पाई, यहाँ पर हो जाएगा R one, sorry R two में से ना are to square minus क्या आर वन स्क्वायर बराबर आपका कितना भाग है इसका, चार सौ पाई बटा में कितना है, तीन। तो पाई से पाई क्या हुआ, कट गया कि नहीं, तो यहाँ पर हो जाएगा are to square बराबर आर वन इधर जो है कि माइनस में उधर भेजेंगे तो प्लस में होगा चार सौ और बटा में तीन, और ये हो जाएगा प्लस आर वन क्या स्क्वायर। उम्मीद होगी समझ में आ रहा है। तो यहाँ पर हो जाएगा are to square बराबर हो जाएगा चार सौ बटा में तीन, आर वन का मान कितना है बीस बटा में तीन है, और स्क्वायर करेंगे तो यह हो जाएगा क्या चार सौ हो जाएगा आ बटा में कितना तीन, कर्ण में तीन का स्क्वायर तीन, तो ये हो जाएगा आपका are to square बराबर हो जाएगा चार सौ, चार सौ कितना हो जाएगा आठ सौ बटा कितना तीन। और यहाँ से are to का मान निकालेंगे तो इसका वर्गमूल निकलेगा कि नहीं, तो वर्गमूल निकालेंगे तो आपका कितना हो जाएगा, यहाँ पर आप लोग लिख लेंगे, यहाँ से ले लीजिए, यानी कि यहाँ से हो जाएगा are to बराबर हो जाएगा इनका वर्गमूल, स्क्वायर हटेगा तो ये वर्गमूल लगेगा, तो 800 का वर्गमूल निकालेंगे तो ये हो जाएगा 20 करणी में कितना दो, बाटा में आपका हो जाएगा, ठीक है, बाटा में कितना करणी में तीन। तो are to का भी मान निकल गया कि नहीं, are to का करणी में बीस करणी में दो बटा कितना करणी में तीन आ गया, यानी कि आर वन त्रिज्या फाइंड हो गई, आर सॉरी are to त्रिज्या फाइंड हो गई, आर वन त्रिज्या फाइंड हो गई, और क्या आर थ्री त्रिज्या, आर आर थ्री जो एक त्रिज्या फाइंड हो गया। तो आसानी से जो है कि अनुपात निकाल सकते हैं, तो इनका अनुपात हो जाएगा आर वन संबंध है are to संबंध है क्या, आर वन का अनुपात देखते हैं तो आर वन का अनुपात कितना है, देखिए यहाँ पे बीस करणी में तीन है संबंध है are to कितना है बीस करणी में दो बटा करणी में तीन है संबंध है आर थ्री कितना है आपका बीस। ठीक है फ्रेंड्स, उम्मीद होगी समझ में आ रहा है। इसका यदि हम लोग सोल्यूशन करते हैं तो आपका मिलेगा कितना, देखिए मिलेगा एक संबंध है करणी में दो संबंध है करणी में क्या तीन, यानी कि ये रहा क्या हम लोग का आंसर। और हम लोग ऑप्शन की बात कर लें मेरे प्यारे दोस्तों, तो ऑप्शन जो है कि नौ संबंध में दिया है, तीन संबंध, दो संबंध, एक दिया है, करने में तीन संबंध, करने में दो संबंध, एक, इनमें से कोई, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट होगा, इनमें से कोई नहीं, यानी कि कोई भी हम लोग का ऑप्शन नहीं मिल पा रहा है तो इनमें से आपका कोई नहीं होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर जो है कि डी आपका करेक्ट होगा। ठीक है, उम्मीद होगी कि बिल्कुल आपको समझ में आ गया होगा। तो चलिए फ्रेंड्स हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर जो है कि हम लोग का चौदह देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह का सोल्यूशन किस तरह से करेंगे। देखिए प्रश्न नंबर चौदह है, कह रहा है कि एक पहिए का व्यास एक दशमलव दो छः सेमी, एक दशमलव दो छः मीटर है, पाँच सौ चक्कर में पहिए द्वारा तय की गई दूरी कितनी होगी। तो देखिए कोई भी आपका वृत्त है, यहाँ पर मैं जो है फार्मूला भी लिखा हूँ, एक वृत्त यानी कि वृत्त एक चक्कर में जो वृत्त होता है वह एक चक्कर में अपने परिधि के बराबर, परिधि का मतलब क्या, टू पाई आर, परिधि जो होता है टू पाई आर यानी कि बराबर जो है कि दूरी तय करता है, यानी कि जितनी उसकी परिधि होगी वह अपने परिधि के बराबर जो है कि दूरी तय करता है। ठीक है, तो यहाँ पर कह रहे हैं कि एक वृत्त है, यहाँ पर हम एक वृत्त बना लेंगे, इसमें कह रहे हैं कि इसका जो व्यास है, व्यास आपका कितना 1.26 यानी कि एक दशमलव कितना दो छः मीटर का है। ठीक है, इतना मीटर का ये व्यास हो गया इस वृत्त का। और ये कह रहे हैं कि 500 चक्कर में यदि यह वृत्त जो है 500 चक्कर जो है कि यदि लगाता है तो 500 चक्कर लगाने में तय की गई दूरी आपकी कितनी होगी। ठीक है, तो देखिए एक चक्कर में अपने परिधि के बराबर दूरी तय करेगा तो 500 चक्कर में जो है कि मल्टीप्लाई कर जितना हम लोग का परिधि मिलेगा एक चक्कर के लिए, जितनी परिधि उसकी होगी उसमें जो है 500 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आसानी से निकल जाएगा। ठीक है, चलिए यहाँ पर एक चक्कर में तय की गई, ठीक है, दूरी, एक चक्कर में तय की गई दूरी टू पाई क्या आर, और टू are, to are जो होता है व्यास होता है, या नहीं है तो आप जो है कि इसका अर्धा भी कर सकते हैं, उससे अच्छा है कि पूरा टू आर, या हम लोग इसको लिख सकते हैं टू आर इंटू क्या पाई, वही ना हुआ टू पाई आर. तो यहाँ पर टू आर क्या है, व्यास है, या आप लोग ऐसे नहीं लिखना चाहते हैं तो आप लिख सकते हैं व्यास गुणे क्या पाई कर दीजिए। ठीक है, व्यास गुणे क्या पाई, वही बात हुई। तो व्यास आपका है वन पॉइंट टू सिक्स है कि नहीं है, टू सिक्स, आप पाई का मान बाईस बटा में कितना सात, यानी एक चक्कर में इतना हुआ कि नहीं हुआ। ठीक है, एक चक्कर में आपका इतना हुआ। अब एक चक्कर का ये हो गया, अब हम लोग निकालना है कितने चक्कर का, 500 चक्कर में तय की गई दूरी। ठीक है, ऐसे हम लोग जो कि लिख लीजिएगा आप लोग। ठीक है, यहाँ पर ऐसे, ठीक है, समझ जाइएगा कि यही आपका यहाँ पर लिखा गया कि 500 चक्कर में तय की गई दूरी। तो एक चक्कर में इतना, तो 500 चक्कर का हो जाएगा 500 गुणे वन पॉइंट टू सिक्स गुणे क्या सत्ताईस बटा में कितना सात।
ठीक है। अब देखिए ये दो जीरो है ना, तो इसमें से दो, दो जीरो पर यानी दो अंक पे जो है पॉइंट है तो वो तो हट जाएगा, दो जीरो इसमें से हटेगा तो मल्टीप्लाई करके देख लीजिएगा, ये आपको हो जाएगा पाँच, पाँच गुणे ये दो जीरो इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आपका पॉइंट हट जाएगा, यानी कि एक सौ कितना छब्बीस गुणे कितना बाईस बटा में कितना हो जाएगा सात। अब ये सात से कटा दीजिए तो आपका हो जाएगा सात से कम सात हो जाएगा, अब हो जाएगा आठ, यानी कि आठ, सात आठ है छप्पन होगा, ठीक है। सात एकम सात हुआ पाँच, यानी छप्पन हुआ, तो सात आठ है छप्पन, ये आठ सत्ते छप्पन, तो ये आपका हो जाएगा अठारह पचा कितना हो जाएगा नब्बे गुणे कितना बीस हुआ कि नहीं हुआ, और इसका हम लोग मल्टीप्लाई करा देंगे कितना हो जाएगा, देखिए सॉरी बीस नहीं है बाईस है ना, बाईस, इसका मल्टीप्लाई कर एक जीरो हो जाएगा, नौ दूनी अठारह को आठ हुआ हासिल एक हुआ, नौ दूनी अठारह क्या उन्नीस, इतना मीटर। यानी कि यह जो है 500 चक्कर यदि यह वृत्त घूमता है, यदि यह पहिया जो है 500 चक्कर यदि घूमती है पहिया, तो इसका जो व्यास वन पॉइंट यदि टू सिक्स हो यानी कि एक दशमलव दो छः हो, तो वह टोटल जो है कि दूरी तय करेगा, यानी कि एक हज़ार नौ सौ अस्सी मीटर का होगा, और किलोमीटर में आप बदल सकते हैं एक हज़ार से डिवाइड करके, ठीक है। तो आपका ये हुआ यानी उन्नीस सौ अस्सी मीटर हुआ। तो हम लोग ऑप्शन की बात कर लें मेरे प्यारे दोस्तों, तो क्वेश्चन नंबर चौदह का जो है कि ऑप्शन नंबर जो है बी आपका करेक्ट है, उन्नीस सौ अस्सी मीटर, यानी कि ऑप्शन नंबर जो है आपका बी करेक्ट होगा। उम्मीद होगी ये समझ में आ गया है, और उम्मीद होगी तेरह नंबर भी क्वेश्चन को जो है कि आप समझ लिए होंगे। और एक बार आओ जो है कि यदि आपको समझ में वो भी नहीं आया है तो एक बार और रिवाइज करके देखेंगे तो बिल्कुल आपको समझ में आ जाएगा किस तरह से आपको क्या किया गया है, ठीक है। चलिए वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर जो है कि हम लोग बढ़ते हैं पंद्रह की तरफ कि क्वेश्चन नंबर पंद्रह का सोल्यूशन हम लोग कैसे करेंगे। उम्मीद होगी ये बिल्कुल आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरह से आपका जो है प्रश्न कर रहा है। यहाँ पर जो है कि हम फार्मूला भी रख दिए, इसको आप लोग याद रखेंगे तो आसानी से जो है कि आप सोल्यूशन कर सकते हैं इस टाइप का कोई भी क्वेश्चन हो तो, ठीक है। चलिए तो देखिए यहाँ पर हम जो है कि पंद्रह नंबर का जो है ग्राफ यहाँ पर बना दिए हैं, और आपको सिर्फ समझना है किस तरह से हम लोग सोल्यूशन करेंगे, बहुत ही आसान तरीके से। देखिए करें कि एक त्रिभुज ए बी सी में एक रेखा पी क्यू बी सी के समांतर बनाई गई है ताकि पी तथा क्यू क्रमशः ए सी तथा ए सी तथा ए बी पर स्थित हो। यदि पी ए पी बराबर क्या पी सी, देखिए कह रहे हैं कि जो ए पी है यह बराबर किसके है, पी सी के है। तो इस स्थिति में कह रहे हैं कि त्रिभुज ए त्रिभुज ए पी क्यू के क्षेत्रफल का चतुर्भुज जो है P Q Q P C B के क्षेत्रफल में अनुपात आपका कितना होगा। बहुत सिंपल है। ये देखिए कह रहे हैं कि इस त्रिभुज का अनुपात और जो है कि इस त्रिभुज का अनुपात कितना होगा, जबकि ये दोनों आपस में क्या है बराबर। यही कह रहे हैं कि ए पी बराबर क्या है पी सी, तो इससे कोई आपको दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। आप याद रखिए कि ये दोनों क्या है बराबर है भुजाएं, ठीक है। अब जरा समझिएगा, यहाँ पर हम लोग सबसे पहले इस बड़े वाले त्रिभुज का जो है क्षेत्रफल निकालेंगे, क्या होगा देखिए, तो लिखेंगे कि बड़े त्रिभुज बड़े त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल। तो फार्मूला क्या बनता है, एक बटा में दो, आधार आपका कितना है बी सी है, देखिए इस बड़े वाले में बी सी और गुणे हाइट कितनी है ए एम, बी सी गुणे क्या ए एम होगा कि नहीं होगा, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर करेंगे, देखिए एक बटा में दो गुणे कोष्टक में बी सी जो है, देखिए ये बी सी जो आपका भाग ये बना हुआ है, या बी सी जो आपका भाग बना हुआ है, यह पी क्यू का क्या है, दुगुना होगा, ठीक है। ये दोनों भुजाएं जब बराबर हैं दिया है तो, ठीक है, यानी कि जो बी सी है यह पी क्यू का कितना है, बी सी दुगुना है, तो यह आप टू लिख सकते हैं, दुगुना आपका क्या पी क्यू लिख सकते हैं, पी क्यू, क्योंकि पी क्यू का यानी कि आपका बी सी जो है आपके पी क्यू का यह कितना होगा, दुगुना होगा, ठीक है। और गुणे ए एम, देखिए ए एम जो है पूरा ये जो भाग आपका ए एम बड़ा बना हुआ है, यह ए एम जब बना हुआ है तो यह ए एन जो है, ए एन का यह कितना होगा, दुगुना होगा। ए एम जो है ए एन का कितना होगा, दुगुना होगा, यानी कि ए एन को दुगुना करेंगे तो आपका पूरा ए एम मिलेगा, ठीक है। यहाँ पर दो से दो क्या हुआ, कट गया, तो ये आपका दो हो जाएगा, पी क्यू और गुणे क्या हो जाएगा, ए एन, ठीक है। तो आपका ये, ये जो है कि बड़े वाले त्रिभुज का निकल गया। अब हम लोग देखेंगे छोटे वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल। यहाँ पर क्या, छोटे त्रिभुज क्या है, ए पी क्यू का क्षेत्रफल। तो छोटे त्रिभुज का हो जाएगा एक बटा में दो होता है, आधार आपका कितना है पी क्यू गुणे हाइट कितनी है आपकी ए एन, ठीक है। तो आप नहीं है समीकरण नंबर इसको एक मान लीजिए, समीकरण नंबर क्या मान लीजिए दो, ठीक है। तो त्रिभुज आपका ए बी सी ये बड़े वाले का है ना। अब देखिए अब हम लोग जो है कि इस बड़े वाले पूरे बड़े वाले त्रिभुज के क्षेत्रफल में से इस छोटे वाले त्रिभुज के क्षेत्रफल निकाल दें तो आपका ये, आपका ये चतुर्भुज जो बना हुआ है इसका क्षेत्रफल निकल जाएगा, ठीक है। तो आपको देखिए निकालिएगा, आपसे कहा क्या रहा है चतुर्भुज पी क्यू सी का क्षेत्रफल में अनुपात ना, तो यहाँ पर लिखेंगे चतुर्भुज, चतुर्भुज पी क्यू सी क्या दिया हुआ है देखिए, क्यू पी सी बी दिया हुआ है, तो हम लोग ऐसे ही लिख लेंगे क्यू पी सी बी का क्षेत्रफल, ठीक है। और देखिए फ्रेंड्स ये जो है आपका इतने का जब आपको क्षेत्रफल निकालना है इस बूढ़े जो है कि पूरे बड़े वाले त्रिभुज में से जो है कि छोटे वाले त्रिभुज के क्षेत्रफल क्या करेंगे, घटा देंगे। तो बड़े वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल देखिए यही ना बड़ा वाला है, तो आपका है क्या टू पी क्यू गुणे क्या है ए एन, यानी कि टू पी क्यू गुणे क्या है ए एन, घटा देना है। छोटा वाला त्रिभुज का क्षेत्रफल घटाइए तो छोटा वाला ये है ना, ये क्या हो गया छोटे वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल ये है तो यह हो जाएगा एक बटा में दो पी क्यू गुणे क्या ए एन। अब देखिए दो दूनी के चार हुआ, चार में से घटेगा तीन हो जाएगा, यानी तीन बटा में दो, और ये हो जाएगा पी क्यू गुणे क्या हो जाएगा ए एन। ठीक है, चतुर्भुज का निकल गया ना, तो आसानी से हम अब लोग जो है कि हम लोग निकाल सकते हैं। अब ये कह रहा है त्रिभुज P A P Q, A P Q और जो है कि इसका क्षेत्रफल, यानी कि इसका और इसका क्षेत्रफल निकालना है, तो ये तीन हो गया। इसको आप लोग सपोज that मान सकते हैं इसको तीन, ठीक है, पहला समीकरण, दूसरा इसका क्या तीसरा। अब यहाँ पर हम लोग लिखेंगे अनुपात निकालना है ना, अनुपात किसका किसका निकालना है अनुपात। देखिए पहले इस त्रिभुज का दे रहा है तो अनुपात निकालेंगे त्रिभुज ए पी क्यू का क्षेत्रफल, ठीक है, क्षेत्रफलों का अनुपात ना, तो अनुपात हम लोग निकाले क्षेत्रफलों का अनुपात, यहाँ पर लिख लेंगे भाई क्षेत्रफल का, ठीक, क्षेत्रफलों का अनुपात। तो आपका कह रहे हैं त्रिभुज ए बी पी का क्षेत्रफल चाहिए, ठीक है। इसके बाद बटा में आपका होना चाहिए क्या, चतुर्भुज है, चतुर्भुज बना लीजिए, क्यू पी सी बी का क्या क्षेत्रफल, ठीक है, इन्हीं दोनों का अनुपात कर रहा था। तो आपका ए पी क्या कितना मान है, देखिए यहाँ पर एक बटा में दो है, पी क्यू गुणे क्या है ए एन, डिवाइड बाई आपका कितना है, इसका मान कितना है तीन बटा में दो, पी क्यू गुणे क्या ए एन, तो ए एन से एन कट गया, पी क्यू से पी क्यू कट गया, दो से दो कट जाएगा, तो यह हो गया एक बटा में क्या तीन, यानी कि अनुपात हो गया एक संबंध है किसका तीन। उम्मीद होगी कि ये बिल्कुल आपको समझ में आ गया है किस तरह से सोल्यूशन हम लोग किए हैं, स्टेप बाय स्टेप हम लोग समझते चले हैं। तो ये ऑप्शन की हम लोग बात कर लें तो एक संबंध तीन, जो कि आपका क्वेश्चन नंबर पंद्रह का ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट है। ऑप्शन नंबर क्या है बी आपका करेक्ट है क्वेश्चन नंबर पंद्रह का। उम्मीद होगी कि बिल्कुल आपको समझ में आ गया है। और हाँ, वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करते रहिए। तो चलिए हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह की तरफ कि जो है क्वेश्चन नंबर सोलह का सोल्यूशन हम लोग कैसे करेंगे। देखिए क्वेश्चन नंबर सोलह का सोल्यूशन, देखिए हम लोग प्रश्न नंबर सोलह का जो है सोल्यूशन देखिए कह रहे हैं कि एक आयत का विकर्ण आपका तेरह सेंटीमीटर है, इसका परिमाप चौंतीस सेंटीमीटर हो तो आयत का क्षेत्रफल क्या होगा। ठीक है, देखिए ये आपको कोई आयत है, ठीक है ना, अब ये यक्स का है तो ये भी किस कितने का होगा, एक्स का होगा, और ये वाई का है तो ये भी कितने का होगा, एक वाई का होगा। ठीक है, तो मान लें ये लंबाई कर लीजिए, लंबाई एक्स हो गई और जो चौड़ाई है आपकी कितनी हो गई, वाई हो गई। ठीक है, और क्षेत्रफल बराबर क्या होता है, लंबाई गुणे क्या चौड़ाई, यानी कि एक्स इंटू क्या वाई, यानी कि इसका क्षेत्रफल निकालना है तो आपको फाइंड करना है क्या, एक्स इंटू वाई, यानी कि एक्स गुणे वाई का मान यदि निकाल दें तो आसानी से इसका क्षेत्रफल निकाल सकते हैं। उम्मीद होगी ये समझ में आ रहा है। अब देखिए प्रश्न क्या कह रहा है, कह रहे हैं कि एक आयत का विकर्ण दिया हुआ है, परिमाप देखिए विकर्ण दिया हुआ है इसका इसका विकर्ण दिया हुआ है कितना? आपका जो है कि तेरह, ठीक है। इसका विकर्ण कितना दिया हुआ है? तेरह दिया हुआ है और परिमाप, और इसका परिमाप दिया हुआ है, यहाँ पर हम लोग लिख लेंगे परिमाप। तो परिमाप दिया हुआ है कितना? चौंतीस सेंटीमीटर, चौंतीस दिया हुआ है ना, हाँ चौंतीस सेंटीमीटर और विकर्ण आपका तेरह सेंटीमीटर। तो यहाँ पर नब्बे डिग्री का कोण बनाएगा कि नहीं बनाएगा? ए बी सी और ये क्या हो गया? डी, ठीक है। अब ये नब्बे डिग्री का कोण विकर्ण जो है कोण बनाएगा यहाँ पे, तो ये आपका कर्ण होगा। देखिए त्रिभुज क्या बनना है, ये त्रिभुज बनना है, तो ये कर्ण हो गया, आधार हो गया, ये लंब हो गया। तो आपका कर्ण का स्क्वायर बराबर आपकी यानी कि होता है, कर्ण का स्क्वायर बराबर होगा, यानी कि कर्ण का स्क्वायर तेरह का स्क्वायर बराबर हो जाएगा लंब का स्क्वायर यानी कि वाई का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर यानी कि एक्स का क्या स्क्वायर, ठीक है। ये आपका तेरह का स्क्वायर करने, इसको पहले पलट दीजिए तो ये सजा कर लिख दीजिए, तो एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर बराबर हो जाएगा एक सौ कितना उनहत्तर। समीकरण नंबर क्या बन गया? एक। अब इसका परिमाप दिया है तो परिमाप बराबर क्या होता है? परिमाप दिया हुआ है चौंतीस, तो परिमाप होता है टू कोष्टक में एक्स धन वाई यानी कि लंबाई धन क्या चौड़ाई, आपका कितना हो गया चौंतीस, चौंतीस बारह दो से कटा दीजिए, एक्स प्लस वाई बराबर हो जाएगा दो एकम दो, दो साते चौदह, सत्रह हो गया। समीकरण नंबर कितना मिल गया? दो। ठीक है फ्रेंड्स, उम्मीद होगी ये बिल्कुल आपको समझ में आ रहा है। अब देखिए यहाँ पर फार्मूला हम लोग क्या बनता है, फार्मूला हम लोग का बनता है कि x plus Y का होल स्क्वायर बराबर होता है x square plus y square और प्लस होता है टू एक्स क्या वाई। इसका फार्मूला होता है कि नहीं होता है? ठीक है, क्यों प्लस में लिए क्यों नहीं माइनस में, क्योंकि हम लोग को प्लस में मान मालूम है तो आसानी जो है प्लस में हम लोग निकाल सकते हैं। यहाँ पर x plus Y का मान कितना है, देखिए x plus Y का मान सत्रह है तो सत्रह का क्या स्क्वायर बराबर x square plus y square का मान कितना है एक सौ उनहत्तर है ना, तो यह हो जाएगा एक सौ उनहत्तर और प्लस टू एक्स वाई। उम्मीद है ये बिल्कुल आपका सिंपल है। सत्रह का स्क्वायर करेंगे दो सौ नवासी हो जाएगा बराबर एक सौ कितना उनहत्तर प्लस क्या टू एक्स वाई। इसको इधर भेज दीजिए तो यह हो जाएगा दो सौ नवासी और माइनस एक सौ कितना उनहत्तर बराबर हो जाएगा टू एक्स वाई। अब घटा दीजिए तो ये जीरो हो जाएगा, आठ में से छः घटे कितना हो जाएगा बीस, दो हो जाएगा और ये एक, यानी एक सौ बीस बराबर क्या टू एक्स वाई। दो से कटा दीजिए एक सौ बीस को तो कितना हो जाएगा साठ, यानी एक्स इंटू वाई, यानी कि जो एक्स इंटू वाई का मान निकला कितना निकल गया साठ। और यही एक्स इंटू वाई को क्या बोलते हैं हम लोग, क्षेत्रफल बोलते हैं ना, यानी कि इसका क्षेत्रफल जो है आयत का क्षेत्रफल आपका निकल गया जो है कि साठ वर्ग सेंटीमीटर, यानी कि यह हो गया सी एम क्या स्क्वायर, यानी एक्स बराबर हो गया साठ सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है, उम्मीद होगी ये समझ में आ रहा है। या हम लोग लिख से लिख सकते हैं एक्स इंटू वाई बराबर क्या साठ जो है कि सेंटीमीटर स्क्वायर। ये रहा क्या आयत का क्षेत्रफल, यानी क्यों एक्स और इंटू वाई, यानी कि एक्स इंटू वाई यही ना है लंबाई गुणे चौड़ाई, ये लंबाई गुणे चौड़ाई है आपका कितना आ गया साठ आ गई, तो ये आपका हो गया आंसर यानी साठ सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ऑप्शन की बात कर लें तो हम लोग का ऑप्शन नंबर जो है बी आपका करेक्ट। उम्मीद हो ये समझ में आ रहा है, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट होगा, यानी साठ सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है, चलिए हम लोग बढ़ते हैं इसी तरह से क्वेश्चन नंबर सत्रह की तरफ। अभी तक का वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों में शेयर भी कर दीजिएगा। चलिए हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह की तरफ, ठीक है ना।
तो सत्रह नंबर क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल है। कह रहा है कि यदि एक समलंब चतुर्भुज की दो समांतर भुजाओं की लंबाई पंद्रह और पच्चीस है, इनके बीच की दूरी जो है कि सात सेंटीमीटर हो तो समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या होगा? फार्मूला पता होगा समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल एक बटा में दो आमने सामने की भुजाओं का यानी समांतर जो है भुजाओं का योग होता है और गुणे की हाइट आपकी होती है, ठीक है। यहाँ पर देखिए मैं पहले बना ले रहा हूँ, इसके बाद जो है कि हम लोग समझेंगे। यह ए हो गया, बी हो गया, सी हो गया, ये क्या हो गया, डी। अब ये कह रहा है कि एक 25 सेंटीमीटर का है, इसके बाद दूसरा कह रहा है कि दूसरा जो है आपका 15 सेंटीमीटर का है और इसकी जो हाइट है ये यानी कि जो जो इनके बीच की दूरी है आपकी कितनी है, सात सेंटीमीटर की। तो फार्मूला क्या बनता है, कह रहे हैं कि समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल, तो हम लोग लिखेंगे समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल, ठीक है, बराबर ये दो समांतर भुजाएँ हैं, समांतर भुजाओं का योग होता है तो आपका एक बटा में दो फार्मूला बनता है समांतर भुजाओं का योग। तो समांतर भुजाओं का एक पंद्रह है और आमने वाले सामने भुजा ये है आ एक पच्चीस है और गुणे किया हाइट होता है तो हाइट आपका कितना है सात। यहाँ पर आपका हो जाएगा पाँच पाँच दस को शून्य हासिल एक दो तीन क्या चार बटा में दो हो जाएगा गुणे कितना सात, तो कटा दीजिए आपका कितना होगा बीस हो गया और सात दूनी के चौदह यानी कि एक सौ चालीस। उम्मीद है कि ये बिल्कुल समझ में आ रहा है। एक सौ चालीस सेंटीमीटर में है क्या, हाँ सेंटीमीटर क्या स्क्वायर, यानी कि 140 सेंटीमीटर स्क्वायर होगा। और ऑप्शन की बात कर लें तो क्वेश्चन नंबर सत्रह का ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट है, 140 सेंटीमीटर क्या स्क्वायर, ये आपका फार्मूला है समलंब, ठीक है, समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल बराबर एक बटा में दो समांतर भुजाओं का योग और गुणे क्या हाइट आपकी होती है, तो आपका हो गया 140 सेंटीमीटर स्क्वायर। उम्मीद होगी समझ में आया। चलिए वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें, हाँ अच्छा नहीं लगता है तो अनलाइक भी जरूर कर दीजिएगा। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह की तरफ। क्वेश्चन नंबर अठारह है कि एक आयताकार लान की माप पचहत्तर मीटर और गुणे साठ मीटर है, लान के बीच चालीस मीटर समान चौड़ाई की दो सड़कें इस प्रकार बनी हुई है कि एक सड़क लान की लंबाई के समांतर तथा दूसरी सड़क उसी चौड़ाई के समांतर, तो सड़क पर चार दशमलव पचास यानी साढ़े चार रुपये प्रति मीटर स्क्वायर की दर से रोड रोड़ी बिछवाने का खर्च होगा। ठीक है, देखिए ये जो है आपका एक आयतकार पहले हम लोग बना लेंगे, इसमें इसके बाद सड़क बनेगी। ठीक है, इसकी माप क्या क्या है, यह मान लीजिए ए हो गया, बी हो गया, सी और ये क्या डी। इसमें जो है कि एक बार कह रहा है कि इसकी माप है पचहत्तर गुणे साठ की, ये आपका जो है पचहत्तर का है और ये जो है आपका कितने का है साठ। इनके बीच जो है कि चौड़ी सड़क बनाई जा रही है और सड़क की जो चौड़ाई है आपका जो है कि चार मीटर का है, ज़्यादा पतला हो गया। ठीक है, ठीक है, ये भी सड़क की जो है चौड़ाई चार मीटर की है, ये भी सड़क की चौड़ाई कितनी है, चार मीटर। लेकिन ये देखिए इसकी जो लंबाई है आप कितनी होगी, साठ मीटर की होगी, लेकिन चौड़ाई चार मीटर काम करेगा। इसकी जो लंबाई है आपकी कितनी है, पचहत्तर मीटर का है, लेकिन चौड़ाई कितनी है, चार मीटर का, ठीक है। यहाँ पर सोल्यूशन करेंगे, देखिएगा कैसे होगा। तो पहले हम लोग पहली स्थिति क्या करेंगे, देखिए पहली स्थिति में ये जो आपकी लंबाई है, लंबाई यानी कि ये जो सड़क की लंबाई, ये जो है लंबाई वाला जो है मान, इसको पहले हम लोग फाइंड करेंगे। देखिए तो आपका स्केल पहली स्थिति के लिए हो जाएगा लंबाई गुणे चौड़ाई, यानी कि ये है, आप इसको फर्स्ट मान लीजिए सड़क, इसको क्या सेकेंड मान लीजिए, तो हम लोग फर्स्ट सड़क का निकालेंगे। तो आपकी लंबाई गुणे क्या हो जाएगी, चौड़ाई। तो लंबाई कितनी है, पचहत्तर गुणे चौड़ाई कितनी है, चार, ठीक है। तो मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपका हो जाएगा चार पच्चीस बीस को शून्य हासिल दो हुआ, और चार सत्ते अट्ठाईस हो गया, अट्ठाईस दो कितना हो गया, तीस, यानी कि तीन सौ मीटर स्क्वायर हुआ क्षेत्रफल इसका। इसके बाद दूसरी सड़क का हम लोग निकालेंगे, ये दूसरा सड़क है, ठीक है, पहला सड़क दूसरा सड़क मान लेंगे, तो इसका हो जाएगा क्षेत्रफल आपकी जो है कि लंबाई कितने की है, साठ का। आप देखिए पूरा लंबाई आपका कितने का होगा, साठ का, और इसके लिए लंबाई जो है आपकी कितनी, पचहत्तर का, ठीक है। साठ गुणे आपका कितना हो जाएगा, चार, तो ये हो जाएगा आपका चार शून्य शून्य, और ये हो जाएगा क्या, चौबीस, यानी कि दो सौ कितना, चालीस मीटर स्क्वायर। मल्टीप्लाई जांच कर लेंगे, चार पच्चीस बीस को शून्य, चार सत्ते अट्ठाईस, अट्ठाईस दो कितना, तीस, यानी तीन सौ हुआ। लेकिन ये टोटल आपका अब क्षेत्रफल कितना हो जाएगा, देखिए पहले सड़क का क्षेत्रफल धन दूसरे सड़क का क्या क्षेत्र, दोनों का क्षेत्रफल जोड़ेंगे तो आपका हो जाएगा तीन सौ प्लस कितना, दो सौ चालीस, तो आपका हो जाएगा कितना, पाँच सौ कितना हुआ, चालीस। लेकिन पाँच सौ चालीस में देखिए ये जो भाग है आपका दोनों में उभयनिष्ठ है, ये जो भाग है आपका दोनों में क्या है, उभयनिष्ठ, तो ये आप मान लीजिए तीसरा भाग, ये जो उभयनिष्ठ भाग है क्या है, तीसरा भाग, तो इस तीसरे भाग का क्षेत्रफल निकालेंगे तो क्या मिलेगा, ये भी चार होगा, ये भी क्या होगा, चार, तो चार चौको क्या, सोलह, यानी कि सोलह ये जो आपका भाग है उभयनिष्ठ है, तो इसमें से सोलह क्या करेंगे हम लोग, घटा देंगे, ठीक है। तो पहले यहाँ से देख लीजिएगा कुल सड़क का क्षेत्रफल, ठीक है, तो कुल सड़क का क्षेत्रफल हम लोग कितना हो जाएगा वो देखिएगा, का क्षेत्रफल आपका हो जाए पूरा 500 कितना है, चालीस, लेकिन उभयनिष्ठ भाग कितना है, चार चौको सोलह, यानी सोलह भाग उभयनिष्ठ है, तो ये आपका हो जाएगा चार हो जाएगा, तीन हो जाएगा और ये पाँच, ठीक है। यानी कि आपका हुआ चार हुआ, यहाँ पर तीन, तीन में से घटे के दो होना होगा, इतना मीटर स्क्वायर, यानी कि इतना मीटर स्क्वायर आपका टोटल क्षेत्रफल है उस सड़क का, ठीक है। लेकिन रोड़ी बिछवाने में जो है कि यदि खर्चा हम निकालते हैं तो खर्चा कितना होगा, कह रहे हैं कि आपके मीटर स्क्वायर में आपका कितना खर्च हो रहा है, चार रुपया पचास पैसा प्रति मीटर स्क्वायर की दर से खर्च हो रहा है। लेकिन एक मीटर स्क्वायर में जो खर्च है आपका चार रुपया पचास पैसा का है, तो इसलिए आपका है 524 मीटर स्क्वायर का यदि खर्च निकालते हैं तो ये हो जाएगा 524 गुणे क्या, चार रुपया पचास पैसा, और इसका हम मल्टीप्लाई करा देंगे तो आपका हो जाएगा तेईस सौ जो है कि अंठावन रुपया। ये आपका कुल क्या हुआ, खर्च हुआ, यानी कि इतना तेईस सौ जो है कि अंठावन रुपया आपका जो है कि टोटल रोड़ी बिछवाने में जो है कि आपका खर्च होगा। तो उम्मीद होगी फ्रेंड्स ये बिल्कुल आपको समझ में आ गया है किस तरह से हम लोग फाइंड किए हैं। जो आपका उभयनिष्ठ भाग है, उभयनिष्ठ भाग को जो है कि पूरे क्षेत्रफल, ये जो दोनों का क्षेत्रफल आपका आएगा जोड़ करके पूरा ये जो उभयनिष्ठ भाग का क्षेत्रफल है उसको घटा देंगे तो पता चलेगा कितना जो है आपका क्षेत्रफल बचा हुआ है शेष, ठीक है। क्योंकि जब दोनों में उभयनिष्ठ है तो वो तो भाग निकलेगा ही। तो ऑप्शन की हम लोग बात कर लें मेरे प्यारे दोस्तों, तो ऑप्शन नंबर जो है आपका तेईस सौ अंठावन, यानी कि ऑप्शन नंबर जो है हम लोग का बी करेक्ट हो रहा है। क्वेश्चन नंबर अठारह का ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट है। उम्मीद होगी कि ये बिल्कुल समझ में आ गया है। तो चलिए हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस के तरफ। क्वेश्चन नंबर उन्नीस का सॉल्यूशन हम लोग कैसे करेंगे, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स हम लोग शुरू करते हैं। जो एक प्रश्न नंबर जो है कि आपका उन्नीस शुरू किया जा रहा है, ठीक है। तो उन्नीस में आपका सेम प्रोसेस आपका अभी जो है कि हम लोग सॉल्यूशन किए हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रह का सॉल्यूशन वही सेम प्रोसेस है। करेंगे एक समलंब आकार के क्षेत्रफल, ठीक है, एक समलंब समलंब आकार के एक क्षेत्रफल का क्षेत्रफल चौवालीस जो है कि चालीस, यानी कि चौदह चालीस वर्ग मीटर है। तो समांतर भुजाओं के बीच लंबवत दूरी आपका दिया है, समांतर भुजाओं का अनुपात भी दिया है, तो बड़ी समांतर भुजाएँ की लंबाई, ठीक है। सबसे बड़ी भुजा पूछ रहा है तो कोई कुछ नहीं करना है, बहुत सिंपल है, ठीक है ना। जिस तरह से हम लोग सत्रह नंबर किए हैं ना, वही प्रोसेस हम लोग सेम लेकर चलेंगे, ठीक है। अब देखिए अनुपात यह ए हो गया, बी हो गया, सी और क्या डी। अब इनका अनुपात दे रहा है पांच संबंध कितने का, तीन का। तो पांच संबंध कितने का, तीन। तो बड़ी भुजा वाली पांच होगी कि नहीं, तो इसको फाइव एक्स मान लीजिए, इसको क्या थ्री एक्स मान लीजिए। इनके बीच की दूरी आपका दिया है कितना, चौबीस सेंटीमीटर दिया हुआ है, ठीक है। लेकिन इसका क्षेत्रफल जो दिया है समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे कि समलंब, समलंब का क्षेत्रफल बराबर क्या होता है, एक बटा में दो, ठीक है, समांतर भुजाओं का योग। तो ये समांतर भुजाएं हैं तो ये थ्री एक्स है या प्लस क्या है फाइव एक्स, गुणे क्या होता है ऊंचाई। आपका फार्मूला पहले ही हम लोग देखे हैं सत्रह में, तो ये आपका हो जाएगा पाँच तीन कितना हो जाएगा आठ एक्स बटा में क्या दो गुणे कितना चौबीस होगा कि नहीं। लेकिन सपोज यहाँ पर ध्यान दीजिएगा चौबीस जो है कि आपका इसका क्षेत्रफल दिया है चौदह चालीस दिया है, चौदह कितना चालीस इसका आपका क्षेत्रफल दिया है ना, ठीक है। अब यहाँ से दो चौके आठ, चार हो जाएगा कि नहीं। अब यहाँ से कटा देंगे तो यहाँ पर हो जाएगा दो से कटाइए पहले, दो दूनी के चार हो जाएगा, फिर दो सते चौदह हो जाएगा और दो दूनी के चार हो जाएगा जीरो, फिर फिर दो से कटाइए तो आपका दो तिहाई छः हो जाएगा, दो छः के बारह हो जाएगा और जीरो हो जाएगा, यानी कि तीन सौ साठ हुआ बराबर एक्स गुणे क्या चौबीस हुआ। तो यहाँ से हम लोग निकालेंगे एक्स बराबर हो जाएगा तीन सौ साठ बटा में क्या चौबीस होगा कि नहीं, और चौबीस जो है कि तीन सौ साठ को डिवाइड कर दीजिए, तो चौबीस से तीन सौ साठ को डिवाइड करेंगे तो हम लोग का हो जाएगा एक हुआ, ठीक है, एक हुआ, ये हो जाएगा चौबीस हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ये आपका दो हो जाएगा एक, यानी कि ये हो जाएगा दो छः के बारह हो गया, अधिक हो जाएगा। पाँच बार लीजिए, पाँचों के बीस को शून्य हासिल दो हुआ, पाँचों को बीस दो, सॉरी पाँच दूनी के दस दो बारह, यानी कि आपका कितना हुआ पंद्रह। तो यानी कि यह जो है आपका x बराबर कितना मिला पंद्रह, ठीक है। X का मान कितना पंद्रह मिला ना, तो कह रही भुज सबसे बड़ी लंबी भुजा कौन है, तो आपकी सबसे लंब जो है कि लंबी बड़ी भुजा कौन सी होगी। देखिए यहाँ पर हम इंडिकेट कर दिए, कोई बात नहीं, यहाँ पर देख लेना कितना बड़ा होगा। तो यहाँ पर हो जाएगा तीन गुणे पंद्रह होगा, पंद्रह तीन कितना पैंतालीस हुआ, और यहाँ पर हो जाएगा पाँच गुणे क्या पंद्रह, पंद्रह पचे पचहत्तर। ये बताइए पचहत्तर और पैंतालीस में सबसे लंबी भुजा कौन है, ये पचहत्तर वाली है ना, यानी कि आपके सबसे लंबी भुजा कितनी होगी पचहत्तर जो है कि मीटर की होगी। तो ऑप्शन की बात कर लें हम लोग मेरे प्यारे दोस्तों, तो ऑप्शन नंबर जो है कि उन्नीस का जो है कि ए आपका करेक्ट है, जो है कि आपका ए करेक्ट है आपका पचहत्तर मीटर। उम्मीद होगी ये बिल्कुल आपको समझ में आ गया है। और हाँ, वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। चलिए हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बीस के तरफ, जो कि आपका इस वीडियो का जो है कि आपका अंतिम क्वेश्चन होगा। और अभी तक का वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों में जो है कि शेयर जरूर कर दीजिएगा। चलिए देख लेते हैं इस वीडियो का जो है कि अंतिम क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बीस का सोल्यूशन क्या होगा, जरा समझेंगे उसको भी। तो चलिए फ्रेंड्स हम लोग लेकर चलते हैं। ये जो है कि आपका इस वीडियो का जो है कि अंतिम क्वेश्चन है। और हाँ, इस जो है क्वेश्चन में आपको बहुत ही कंफ्यूजन होने वाला है, और कंफ्यूजन क्या होगा आप ध्यान से देखिएगा। और आपका जो है प्रश्न है आपका बीस जो है प्रश्न नंबर बीस है, जो कि आपका इस वीडियो का जो है कि अंतिम क्वेश्चन है। और जो है कि हम लोग अगले वीडियो में लेकर चलेंगे, आपको जो है कि प्रश्न नंबर इक्कीस से जो है कि प्रश्नों का सोल्यूशन कराया जाएगा। और हाँ, अभी तक का वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और अभी तक हमारे साथ नहीं जुड़े इस चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जुड़िएगा, और साथ में बेल आइकन को प्रेस भी कर दीजिएगा, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आपको समय से नोटिफिकेशन पहुँचती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स हम लोग शुरू करते हैं प्रश्न नंबर बीस। तो प्रश्न नंबर बीस कहता क्या है, जरा देखिएगा ध्यान से। करेगी एक समकोणिक त्रिभुज के विकर्ण की लंबाई उसके आधार की लंबाई से दो सेमी अधिक है तथा उसके लंब की लंबाई से दो गुने से एक सेमी अधिक है, ठीक है। अब इसके बाद का त्रिभुज का क्षेत्रफल है, यानी कह रहे त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना होगा। देखिए ये आपका एक समकोणी जो है त्रिभुज है, ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पर समकोण हम लोग बना लिए कि नहीं, ठीक है। अब देखिए अब ये कह रहा है ये आपका मान लीजिए ए हो गया, बी हो गया, सी हो गया, ठीक है। तो इसका ये जो लंब है, इसके क्या लंब, लंब को तो हम लोग ऊंचाई मान सकते हैं। तो यहाँ पर हम लोग मानेंगे कि माना ऊंचाई बराबर कितना है x, इस ऊंचाई कितनी मान लेंगे x, ठीक है। इतना क्लियर है, यहाँ पर समझ में आया कि मान लेंगे कि ऊंचाई कितनी है x है। लेकिन जो आपकी पहली शर्त दे रहा है आपको उसको नहीं लेना है, पहली शर्त को आपको जो है कि अंतिम वाले शर्त को लेना है, इसके बाद जो है पहली शर्त को लेना है। पहली शर्त क्या करे, देखिए करे पहली शर्त की विकर्ण की लंबाई जो है उसके आधार की लंबाई से दो दो सेमी अधिक है, ठीक है। आधार की लंबाई से दो सेमी अधिक है तो पहले इसको हम लोग रहने देंगे, ठीक है। इसको इसका जो एक प्रक्रिया दूसरी स्टेप में हम लोग करेंगे। लेकिन दूसरी बार क्या करे, करेगी उसके लंबाई की दो गुने से एक सेमी अधिक है। अब देखिए, अब यहाँ से हम लोग उठाएँगे, यानी कि जो कर्ण कह रहा है कि लंबाई का दो गुना तो टू एक्स हो गया, और कितना सेमी अधिक है, एक सेमी अधिक है। तो ये कर्ण हुआ कि नहीं हुआ, ठीक है, कर्ण आपका फाइंड हो गया टू एक्स प्लस वन। लेकिन आपसे पहली शर्त में ये कहा है कि जो कर्ण है आधार के दो गुने से दो अधिक है, ठीक है, आधार के दो गुने से कितना है, दो अधिक है। तो यहाँ पर देखिए ये आपका कर्ण मिल गया कि नहीं मिल गया, तो कर्ण मिला फ्रेंड्स आपका टू एक्स प्लस कितना, वन मिला ना। अब बच गया क्या, आधार। तो आधार जो हम लोग का निकलेगा पहली शर्त से निकलेगा, लेकिन पहली शर्त कहाँ क्या है, ठीक है, पहली बार मान लेंगे आधार ए है, ठीक है, ए मानकर हल करेंगे हम लोग, कोई दिक्कत नहीं है। अब देख जो कह रहा है पहली शर्त में कह रहा है कि जो कर्ण है, जो कर्ण है आधार के, ठीक है, आधार के जो कर्ण है करे कि लंबाई से दो सेमी अधिक है, ठीक है, आधार की लंबाई से दो सेमी अधिक है। जो कर्ण है आधार मान लेते हैं आधार की लंबाई ए है, इससे दो सेमी क्या है, अधिक है, ठीक है। तो हम लोग कर्ण तो फाइंड कर लिए हैं ना, लेकिन हम लोग को आधार पता करना है। तो देखिए जो प्रश्न में कह रहे थे जो कर्ण है आधार से दो सेमी अधिक है, तो दो सेमी अधिक कर दिए। अब आधार कितना होगा जरा वो देखिए, कर्ण को इधर भेज दीजिए और दो को इधर नहीं है तो ला दीजिए। कर्ण कितना है आपका, देखिए कर्ण है टू एक्स प्लस वन है कि नहीं, और दो इधर प्लस में इधर आएगा तो माइनस टू इजकल टू क्या ए, तो यहाँ से हो जाएगा टू एक्स माइनस कितना वन बराबर क्या ए, यानी कि आपका आधार जो है, आपका यदि आधार टू एक्स माइनस वन रहेगा तभी जो है कि कर्ण आपका जो है कि दोगुना होगा। तो आपका आधार मिल गया मेरे प्यारे दोस्तों, आपका जो आधार है आपका हो गया टू एक्स माइनस वन, ठीक है। इसमें तो आपको जो है बहुत कंफ्यूजन हुआ होगा, लेकिन जो प्रक्रिया पहली बार कर रहा है उसको आपको नहीं करना है, जो दूसरी में कर रहा है उसको आपको करना है, ठीक है। जो दूसरी शर्त में कर रहा है उससे जो है कि हम लोग कर्ण निकाल लेंगे, और कर्ण में जो पहली शर्त अब कह रहा है कर्ण जो है आधार का दोगुना है तो दोगुना कर दिए, और यहाँ से कर्ण का मान करके आधार का मान निकाल लेंगे, क्योंकि आधार कितना आपका रहेगा ये कर्ण जो है ये आपका दोगुना होगा। तो आधार यदि इतना रहेगा तो ये आपका दोगुना होगा, ठीक है फ्रेंड्स, उम्मीद होगी समझ में आया। अब जरा ध्यान दीजिए, आधार मालूम हो गया, कर्ण मालूम हो गया, ठीक है। अब हम लोग लगाएँगे क्या, पाइथागोरस प्रमेय। तो पाइथागोरस प्रमेय होता क्या है जरा समझिएगा, पता है ना पाइथागोरस प्रमेय, तो इसको हम हटा देते हैं, यहाँ पर समझ लिए होंगे। और हाँ, वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक जरूर करके करते हुए जो करके जाइएगा। अब ये पाइथागोरस प्रमेय होता है कर्ण का स्क्वायर, तो कर्ण आपका है टू एक्स प्लस वन का स्क्वायर और इजकल टू होता है ल ऊंचाई, यानी कि लंब जो ऊंचाई है ना, ऊंचाई का स्क्वायर एक्स स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर यानी कि टू एक्स माइनस वन का क्या स्क्वायर, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लोग जो है कि लाइक जरूर करते जाइएगा। और यहाँ से हो जाएगा four x square plus one और दो दूनी के चार हो जाएगा, यानी प्लस हो जाएगा चार एक्स हो जाएगा, एक्स स्क्वायर प्लस हो जाएगा दो दूनी के चार एक्स प्लस वन हो जाएगा माइनस दो दूनी के चार एक्स, ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों। तो ये आपका हो जाएगा एक्स स्क्वायर हुआ कि नहीं हुआ, ये आपका फोर एक्स स्क्वायर हो गया, यहाँ पर मिस्टेक हुआ है, जरा बोलते जरिए, ठीक है।
यहाँ पर मिस्टेक हो गया था, फोर एक्स स्क्वायर होना चाहिए ना, यहाँ से फोर एक्स स्क्वायर से फोर एक्स स्क्वायर कट जाएगा, अब यहाँ से वन से वन भी कट जाएगा, इधर बचा क्या फोर एक्स बचा, और इधर आपका माइनस फोर एक्स है, इधर आएगा तो प्लस फोर एक्स हो जाएगा, is equal to क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा फोर फोर हो जाएगा एट एक्स हो जाएगा is equal to x square, तो एगो एक्स से एगो एक्स कट जाएगा, एट is equal to क्या एक्स, या हम लोग लिख सकते हैं एक्स बराबर कितना आठ, एक्स का मान आठ निकला ना। अब देखिए कर्ण कितना है, आधार कितना है, तो ऊंचाई हम लोग को मिल गई आठ, और कर्ण का आपका कितना है आठ दूनी के सोलह। देखिए यहाँ पर विस्तार समझ लीजिए, एक्स का मान कितना है आठ है प्लस वन, आठ दूनी के सोलह और क्या हो गया सत्रह। यहाँ पर देखिए आधार कितना हुआ दो गुणे आठ माइनस वन, यानी कि आठ दूनी के सोलह और सोलह में से घटेगा क्या होगा पंद्रह। उम्मीद होगी समझ में आया। लेकिन ये तो हम लोग भुजा निकल गई, तीनों भुजाएं हम लोग फाइंड कर लिए, लेकिन आपसे कह रहा है कि त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालिए, तो समकोण, ठीक है, त्रिभुज का क्षेत्रफल यदि फाइंड करें तो होता है वन बाई टू आधार, तो आधार कितना है आपका पंद्रह हो जाएगा, और गुणे ऊंचाई, तो ऊंचाई कितनी है आपकी आठ, ये हो जाएगा आपका दो चौके आठ, यानी कि ये हो जाएगा पंद्रह चौको कितना साठ सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये आपका रहा साठ सेंटीमीटर स्क्वायर। और ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट है। तो फ्रेंड्स ये रहा आपका जो है कि ग्यारह से लेकर के जो है कि बीस तक के प्रश्नों का सोल्यूशन रहा। उम्मीद होगी कि बिल्कुल आपको समझ में आ गया होगा। और हाँ, जाते जाते एक लाइक वीडियो को जरूर करते जाइएगा, वीडियो अच्छा लगा होगा तो, और वीडियो अच्छा नहीं लगा होगा तो अनलाइक जरूर करते जाइएगा। और हाँ, अभी तक हमारे साथ नहीं जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइएगा, साथ में घंटी को भी दबा दीजिएगा। और ज़्यादा आपको वीडियो अच्छा लगा है तो अपने दोस्तों में शेयर जरूर कर दें। तो चलिए फ्रेंड, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।